क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने ट्रस्ट channel study for civilservices पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं 29 मार्च का current affair हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में। और आप लोगों को, आपके परिवारों को बहुत बहुत शुभकामनाएं होली की। ठीक, होली की शुभकामनाएं हैं, पढ़ते रहिए, हम लोग काम कर रहे हैं सिर्फ आपके लिए और आपके सिलेक्शन के लिए। हम चाहते हैं कि आप भी निरंतर मज़े करें, लेकिन साथ में साथ पढ़ाई भी खूब करें। ठीक, तो देखिए आजकल जो हमारे टॉपिक्स हैं उसको देख लेते हैं। एक तो INDIAN RHINOCEROS, आसाम में क्या चल रहा है ये सब देखेंगे। अभी वहाँ पे इलेक्शन हो रहा है तो राइनोसोरस से रिलेटेड काफ़ी बातें हो रही हैं। आसाम का प्राइड बोला जा रहा है, तो क्या उनका स्टेटस है, पूरी चीज़ जानेंगे यहाँ पर। ठीक है, नया फॉर्मेट कैसा है ये भी आप लोग ज़रा बताइएगा, कैसा लग रहा है। CRYPTOCURRENCY, ठीक है ना, डिजिटल करेंसी इसे बोलते हैं। RESOLUTION 46/L1 किससे संबंधित है बताइए कमेंट करके अभी, फिर बाद में जो है देख लीजिएगा। ठीक है, india बा-, INDIA-BANGLADESH का रिलेशनशिप, अभी मोदी जी गए हुए हैं बांग्लादेश में। 1971 में जब बांग्लादेश बना था उसका जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट अभी जो है उसका स्थापना दिवस हो रहा है, तो उससे रिलेटेड गए हुए हैं काफ़ी। वहाँ पे जो है जगह भी उन्होंने विज़िट किए हैं, काफ़ी सारे इनिशिएटिव भी लिए गए हैं। समझेंगे CHINA ईरान का जो है अभी एक 25 साल का STRATEGIC COOPERATION PACT हुआ है। अब ये थोड़ा सा india के लिए अच्छी बात नहीं है, बट ईरान की मजबूरी है और CHINA इसको जो है अब, अ, वो करेगा, इस मौके का फ़ायदा उठाएगा। ठीक, UNITED NATION PEACEKEEPING force जो होती है उससे संबंधित क्या अभी चल रही news, सारी चीज़ें जान जानेंगे यहाँ पर। ठीक है, INDIAN RHINOCEROS देखिए क्या है कि आसाम में जो गेंडा है ये अपना भारत का वन नोज वाला, ये जो है वन हॉर्न वाला, तो वन हॉर्न वाला सॉरी, तो ये इसको आसाम का प्राइड बोला जाता है। ठीक, और इसी से संबंधित क्या है कि चुनाव हो रहा है तो लोग जो है इस प्राइड को अपनाने के चक्कर में लगे हुए हैं, तो ये सब चल रही है। ठीक है, बात बा-, आसाम का गौरव के रूप में देखा जाता है इसे। और चूँकि ये जो काजीरंगा आप लोगों ने सुना होगा, काजीरंगा जहाँ पाया जाता है ये गेंडा, तो वहाँ पे भी कई सारी जो चुनाव की कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, विधानसभाएं हैं, वो उसमें आती है। तो जो भी प्रत्याशी आता है वो जो है राइनोसोरस के बचाव, उनके संरक्षण, उनके संवर्धन की बात जरूर करता है, उनके विकास की बात जरूर करता है। तो भाई एक जो है पॉलिटिक्स का मुद्दा है, अभी इलेक्शन चल रहे हैं आसाम में, तो ये और ज़्यादा मजबूत हो रहा है। देखिए जो ये प्रक्षेपण आया आसाम आंदोलन में आया, ठीक है ना, कि आसाम का गौरव जो है ये भारतीय गेंडा जो है ये आसाम का गौरव, गौरव है। ये आसाम मूवमेंट जब चला 1979-85 के बीच में, तब इसकी बात आई। और जो है अभी ये देखा जा रहा है कि वहाँ के लोकल ये कहते हैं कि भैया जो भी पोचिंग वोचिंग हो रही है ये सब बाहर के लोग कर रहे हैं, और यहाँ पे जो है, अ, जो मतलब शिकार, अवैध शिकार हो रहा है, संसाधनों और अप्रवासियों की आमद पर स्वदेशी लोगों के नियंत्रण से जुड़ा था। मतलब जो बाहर से लोग आ रहे हैं उन वो लोग ये सब कर रहे हैं, उल्टी सीधी चीज़ें। ठीक है, और राइनोसेरस से रिलेटेड अगर देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो यहाँ पे फैक्ट है कि सेंसस हुआ 2018 में, पहला फैक्ट तो ये समझ लो राइनो से संबंधित, ठीक। और उसमें देखा गया कि 2413 राइनो तो राइनो तो अकेले काजीरंगा में है, ठीक। और ये जो मैंने आपको बताया कि every party contesting in Bokakhat और कालियाबोर, ठीक है ना, बोकाखाट और कालियाबोर से जुड़े जो भी पार्टी लड़ती है यहाँ पर, तो ये आम बात है कि दो निर्वाचन क्षेत्र जो कि काजी, ये दो निर्वाचन क्षेत्र ऐसे हैं जो कि काजीरंगा के अधिकांश भाग को कवर करते हैं। तो यहाँ पे जो भी आता है, जो भी मतलब आते हैं, वो उनका प्रॉमिस ये रहता है कि हम बचाएंगे राइनो को, ठीक है। भले ही राइनो उनके पीछे पड़ जाए तो उनको कोई ना बचा पाए, लेकिन वो राइनो को बचाएंगे। यह कहना है कि वे राइनो की रक्षा करेंगे, ठीक। पार्क जो है आपका काजीरंगा नेशनल ये पार्क, इसमें छः निर्वाचन क्षेत्रों में फैला हुआ है, ये ध्यान रखना। हो सकता है कि ऐसे ही उल्टा इधर एक फैक्ट पूछ ले वहाँ पर, ठीक। अब इंडियन राइनो के बारे में फैक्ट कुछ तथ्य देख लेते हैं यहाँ पर। और भारतीय गैंडे को भारतीय गैंडा भी कहा जाता है, अधिक एक सींग वाला, एक से अधिक सींग वाले गैंडे या फिर महान भारतीय गैंडे भी बोला जाता है, ठीक। वन हॉर्न गैंडा बोला जाएगा, ठीक, एक से अधिक नहीं, एक सींग वाले गैंडे को बोलेंगे, ठीक। ये भारतीय उप महाद्वीप यानी कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पाई जाती है, यहाँ की नेटिव स्पीशीज़ है, मूल निवासी है। आईयूसीएन की अगर रेड लिस्ट में देखा जाए तो इसका जो है वो वल्नरेबल जो है इसको लिस्ट किया गया है, वल्नरेबल है, एंडेंजर्ड नहीं है, वल्नरेबल है, ठीक। और एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, काजीरंगा में तो पाए जाते हैं कई सारे, लेकिन अगर आप घनत्व की बात करोगे, हाई हाईएस्ट डेंसिटी की बात करोगे भारत में या फिर पूरे वर्ल्ड में, तो पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो आसाम में है वहाँ पर है। पोबितोरा वन्य जीव अभयारण्य में दुनिया में सबसे ज़्यादा अगर घनत्व की बात करें, जैसे पॉपुलेशन डेंसिटी होती है वैसे इनकी भी डेंसिटी जो है पोबितोरा में सबसे ज़्यादा है, ठीक। तो ये ध्यान रखना। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है CRYPTOCURRENCY से संबंधित। CRYPTOCURRENCY क्या होती है? डिजिटल करेंसी होती है, ठीक, वर्चुअल करेंसी बोलते हैं इसको, ठीक है ना। जैसे कि आप लोगों को मान लीजिए कोई क्रेडिट व्रेडिट मिलता है ना कि भैया इतने रिवॉर्ड लो तो आपको ये मिल जाएगा, या फिर जो है कुछ क्रेडिट पॉइंट्स दिए जाते हैं, तो वैसे ये भी है, ठीक है ना। जैसे कि सॉरेन गोल्ड बॉन्ड है, ठीक, तो उसमें गवर्नमेंट कोई आपको फिजिकल गोल्ड, भौतिक रूप से गोल्ड थोड़ा ना देता है, खाली वो डिजिटली फॉर्म में है, तो वैसे ये भी करेंसी भी है, ठीक है। अब देखिए क्या संबंधित है news यहाँ पर, ये कि कॉर्पोरेट मंत्रालय जो है, कॉर्पोरेट अफेयर वाला, उसने कहा है कि जो भी कंपनियां हैं वो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज को अपने जो वित्तीय स्टेटमेंट देंगे उसमें बताएंगे कि भैया आपके पास कोई CRYPTOCURRENCY से रिलेटेड कोई होल्डिंग है, कोई डीलिंग कर रहे हो, उसको प्रॉफिट में रख रहे हो, किसी भी तरीके से आपके पास अगर CRYPTOCURRENCY है, ठीक है, आप इसमें डील कर रहे हो, तो अपना रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज को अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट के जरिए उनको बताइए, ठीक। ये किसने बोला है? कॉर्पोरेट मंत्रालय ने बोला है, ठीक है।
देखिए यहाँ पे यहाँ पे कह रहे हैं कि सभी कंपनियों को अब अपनी वैधानिक वित्तीय फाइलिंग में आरओसी रजिस्टर ऑफ कंपनीज जो है को बताना होगा CrypTOCURRENCY से जुड़े लेन देन पर, ट्रांजैक्शन पे कोई लाभ या हानि, ठीक हुई है, प्रॉफिट हुआ है, लॉस हुआ है। रिपोर्टिंग तिथि पर आयोजित CrypTOCURRENCY की राशि कितनी, जब आप रिपोर्ट कर, कर रहे हो, जिस दिन ये बता रहे हो, अपना फाइलिंग कर रहे हो, तो कितने CrypTOCURRENCY है आपके पास करेंसी, ठीक। CrypTOCURRENCY या वर्चुअल करेंसी में निवेश करने के उद्देश्य से किसी से प्राप्त की जमा या अग्रिम, मतलब आपके में कोई निवेश कर रहा है तो CrypTOCURRENCIES के थ्रू कर रहा है तो भी बता दो भैया जी, ये सारी बात है, ठीक। अच्छा, गवर्नमेंट का क्या नज़रिया है CrypTOCURRENCY पे, ये समझ लेते हैं क्या दृष्टिकोण है गवर्नमेंट का। गवर्नमेंट एक बिल लेके आई है अभी, ठीक है, CrypTOCURRENCY and regulation of official digital currency bill 2021, ठीक है। गवर्नमेंट का ये है कि बैन वैसे नहीं करना चाहती है गवर्नमेंट, क्योंकि निर्मला सीतारमन जी ने भी कहा कि जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है हम उसको बढ़ावा देना चाहते हैं। CrypTOCURRENCY जो ऑलरेडी चल रही है, बिटकॉइन हो गई, इथेरियम हो गई, कई सारी हैं, तो उनको तो हम नहीं, लेकिन हम अपनी डिजिटल करेंसी लाना चाहते हैं, CrypTOCURRENCY टाइप की लाना चाहते हैं, ठीक, और ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देना चाहते हैं। तो इस वाले बिल को लाया गया है, इसके जरिए करेंगे। और इसमें उद्देश्य यही है कि प्रोहिबिट किया जाए जितने भी प्राइवेट टाइप के हैं, मतलब अपना गवर्नमेंट का बना लेंगे ये, प्राइवेट वाले सबको जो है उनको ख़त्म किया जाए। और वाइल सेटिंग द स्टेज, और एक लीगल फ्रेमवर्क बनाया जाए ऑफिशियल डिजिटल करेंसी, मतलब खुद की एक बना देंगे, बाकी सबको ख़त्म करो, अपना बढ़ावा दो, ये वाली बात है। निर्मला सीतारमन जी ने ये भी कहा है कि केंद्र CrypTOCURRENCY के लिए एक अलग दृष्टिकोण रखेगा और CrypTOCURRENCY के साथ प्रयोग पर खिड़की बंद नहीं करेगा, मतलब इसको जो ओपन रखेगा, ठीक। अगला, अब हमारा जो अगला टॉपिक, अब देखो एक चीज़ समझ लेना, CrypTOCURRENCY से रिलेटेड मैंने ऑलरेडी आप लोग को जो है कई बार चीज़ें पढ़ा चुका हूँ, ठीक। तो आप लोग जो है dailycurrentaffairs करते रहो, साथ में रोज़ रोज़ करने पर जो है आपकी रिवीजन भी होता रहता है, आपको याद भी रहता है। एक साथ जो है जो है आखिरी में करने में काफ़ी दिक्कत होती है और निगेटिव मार्किंग है exam में, तो कन्फ्यूज़न रहता है और फिर याद नहीं आता ये वाली चीज़, तो डेली करना ज़रूरी है। india जो है अभी क्या हुआ कि वोटिंग ही नहीं करी india ने, ठीक। श्रीलंका का मुद्दा है ये, अगर पूछ लिया RESOLUTION 46/L1 किससे संबंधित, तो श्रीलंका में बता देता हूँ कॉमन चीज़ क्या है। श्रीलंका में आप लोगों ने सुना होगा लिट्टे, ठीक, liberation, liberation tigers of Tamil Eelam, ठीक। तो तमिल ईलम मतलब होमलैंड टाइप से होता है। तो ये थे, ये लोग चाहते थे अब जैसे श्रीलंका ऐसे है, ठीक है, तो यहाँ वाला जो एरिया है ये इसमें तमिल्स बहुत है, इनको ब्रिटिशर्स लेके गए थे वहाँ पे प्लांटेशन और टी के गार्डन्स को करने के लिए, फिर वो वहाँ रह गए। अब यहाँ पे जो सिन्हलीज वैसे मेजोरिटीज़ में, तमिल जो है माइनॉरिटीज़ में है, ठीक, वैसे मुस्लिम्स भी जो है वो माइनॉरिटीज़ में है। अब क्या हुआ, सिन्हलीज जो है वो वैसे तो बुद्धिस्ट है देखा जाए, तो उन्होंने इनका जो है एक्सप्लो मतलब इनको ख़त्म करने के लिए करना चालू किया। तो वहाँ पे प्रभाकरन नाम से एक था, उसने अपना ये एल टी टी ई बनाई और कहा कि हम इसको जो है अपना एक टाइगर जो है अपना तमिल का एक अलग होमलैंड पूरा बनाएंगे, ठीक, श्रीलंका पे। तो श्रीलंकन जो आर्मी थी उसने काफ़ी नरसंहार मचाते हुए पूरा मतलब जेनोसाइड टाइप से किया, एथनिक क्लींजिंग टाइप से किया, वॉर क्राइम किए वहाँ पर और रेप है बहुत भयंकर तरीके से। 2009 तक जो है इनको नेस्तनाबूद करते हुए सबको मार डाला और बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई। तो इस पर फिर क्या हुआ कि जो है आपका United Nation Human Rights Council ने जो है ये इन्होंने कहा कि भैया हम इनके ऊपर देख रेख करेंगे, तो उस पर क्या होना चाहिए नहीं होना चाहिए, तो United Nation Human Rights Council इसके बारे में पहले आप लोग कर चुके हैं, जो लोग नहीं किया वो लोग कर लें और जिन्होंने कर रखा है वो रिवाइज कर लेंगे। तो उसमें वोटिंग कराई जाती है कि भैया बताओ हम ये फला फला चीज़ें जो है श्रीलंका के लिए प्रपोज कर रहे हैं कि हम यहाँ पे घुस के हम लोग जो है हम पूरी मतलब छानबीन करें कि क्या चीज़ें उन्होंने प्रोग्रेस करी है, ह्यूमन राइट्स का जो वायलेशन हुआ था उस पर कितनी प्रोग्रेस चल रही है, क्या कुछ किया गया है, ठीक। तो इस पर भाई साहब महोदय india ने वोटिंग ही नहीं करी, हमने कहा उनका कोई पक्ष ही नहीं, मतलब ये है। वहीं CHINA ने देखो वहाँ वोटिंग करी, CHINA ने इसके अगेंस्ट वोटिंग करी। तो अब देखो अब वैसे भी इस समय राजपक्षा और ये सब चल रहे हैं जो श्रीलंका जो के जो है ये CHINA के प्रो हैं एक तरीके से, और ऐसे उसके बाद और ज़्यादा प्रो हो जाएंगे, ठीक। तो india ने खैर यहाँ पे जो है वो कर लिया कि हम नहीं, हम ना हाँ करेंगे ना ना करेंगे, ठीक। तो एक वाइड रेंजिंग डैमेजिंग कमेंट्री जो है ह्यूमन राइट की जो सिचुएशन है मानव अधिकारियों की श्रीलंका के उसके ऊपर किया था, तो india ने वोटिंग नहीं करी। पूरी कहानी समझ में आ गई ना। और जो श्रीलंका का ही ये मुद्दा था 1987 में जो है राजीव गांधी जी ने जो है यहाँ पर पीस कीपिंग टाइप से जो है फोर्स भी भेजी थी, उसी वजह से जो है राजीव गांधी जी का जो है असैसिनेशन भी करा दिया गया था कि ये श्रीलंका हमारे खिलाफ काम कर रहा है, ठीक, ये india वाला प्राइम मिनिस्टर। अब देखिए जो RESOLUTION संकल्प है 46 L1 में अन्य बातों के अलावा मानव अधिकारों पर उच्चायुक्त के कार्यालय का, यानी कि human rights commissioner, high commissioner जो हैं ह्यूमन राइट्स के, वो मतलब कई सारे साक्ष्य को उठाएंगे, डेवलप करेंगे ऐसी कुछ रणनीतियाँ ताकि जो है फ्यूचर में जवाबदेही बन सके जो भी ग्रॉस वायलेशन हुए हैं ह्यूमन राइट्स के श्रीलंका में। अब आगे भी तो हो सकता है ना तमिल्स को अगर वो लोग फिर से ऐसे करने लगे तो, ये वाली बात है। तो जो हो चुका है उससे उसको तो सुधारना ही है, आगे भी ना हो इसको भी वो चीज़ रखनी है बात, ठीक। अच्छा, ह्यूमन राइट्स काउंसिल जो है ये भी बताता है कि लगातार कोई भी जो है जवाबदेही नहीं रही है, जो भी अधिकारों को, को जो है खंडित किया गया था, ठीक, उनका उल्लंघन किया गया था, उनको नहीं बचाया गया था, सबके द्वारा, चाहे जो भी पार्टी सत्ता में रही हो श्रीलंका में, ठीक, इंक्लूडिंग इंक्लूडिंग आपका एल टी टी ई। ठीक है, तो ये वाली बात है। ठीक, देखिए कह रहा है लिट्टे सहित श्रीलंका में सभी दलों द्वारा वर्षों से किए गए अधिकारों के हनन के लिए निरंतर अभाव की ओर इशारा करता है। ठीक, संकल्प छियालीस ऑब्लिक एल वन ने अन्य बातों के अलावा मानव अधिकारों पर उच्चायुक्त के कार्यालयों को मजबूत करने के लिए सबूत इकट्ठा करने और श्रीलंका में मानव अधिकारों के सकल उल्लंघन के लिए भविष्य की जवाबदेही प्रक्रियाओं के लिए संभावित रणनीति विकसित करने का निर्णय लिया है। ठीक, अगला जो देखिए ये है कि सबसे ज़्यादा तो दिक्कत यहाँ पर ये है कि it expresses lack of confidence in the ability of the present government. अब जो इस समय गवर्नमेंट है राजपक्षा वाली कोलंबो में, इसमें मतलब कहते हैं कि इनकी ये चाहते ही नहीं है कि कॉन्फिडेंस ही नहीं है इसके अंदर कि ये जो है जो भी गलतियाँ इन्होंने करी है उसका जो है ये लोग सुधार करें। ठीक, सबसे गंभीरता से कमियों को संबोधित करने के लिए कोलंबो में वर्तमान सरकार की क्षमता में विश्वास की कमी को व्यक्त करता है। और इसमें देखो कौ-, कौन सी ऐसी कंट्रियाँ थी जिन्होंने वोट नहीं डाला, उसमें से चौदह कंट्रियाँ थी, इसमें से जापान, इंडोनेशिया, बहरीन, नेपाल भी था। ठीक, और india तो है ही है। बाकी ग्यारह लोग जिन्होंने इसके अगेंस्ट में किया, तो CHINA ने मतलब एक तरीके से श्रीलंका के प्रेजेंट गवर्नमेंट का फेवर किसने किया, CHINA ने किया, Cuba, Pakistan, Bangladesh, Russia, Venezuela. अब देख रहे हो CHINA, रशिया, पाकिस्तान सब जो है एक तरीके से india के खिलाफ काम हो रहा है ये। ठीक, अगला टॉपिक हमारा है india बांग्लादेश का रिलेशनशिप्स। देखिए मोदी जी अभी गए हुए हैं बांग्लादेश। ठीक, वहाँ पे क्या हुआ है, पांच तो एम ओ यू साइन हुए हैं, कई सारे जो है फील्ड में disaster management, trade, I C T, information and communication technology वाला हो गया, स्पोर्ट्स फैसिलिटी से संबंधित बात हुई है। दोनों देश के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी और जो आपके शेख हसीना जी जो हैं, दोनों ही ने ये किया, यहाँ पर एम ओ यू जो है साइन किए हैं। ठीक, फाउंडेशन स्टोन जो है लगाया गया। ठीक, रूपपुर जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र से बिजली निकासी सुविधाओं के लिए बुनियादी ढांचों का विकास के लिए नींव का पत्थर रखा गया। ठीक, याद रखना रूपपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट ये बांग्लादेश में है, वहां से बिजली निकाली जाएगी। अगला क्या है, बन बनक बंधु बापू डिजिटल प्रदर्शनी बांग्लादेश के संस्करण का उद्घाटन दोनों ही प्रधानमंत्रियों द्वारा किया गया। इसे यूएन सहित दुनिया के अन्य हिस्सों में ले जाया जाएगा। ठीक है, ये है आपका बंग बनक बंधु बापू डिजिटल। बापू कौन हो गया अपने गांधी जी। ठीक है, इसके बाद जो है दोनों ही लीडर्स ने और ये भी फाउंडेशन स्टोन अनवील किया किसका, आशुगंज का मेमोरियल जो है at Ashuganj honouring the martyrs of Indian arm forces in 1971 liberation war of Bangladesh. जो, अ, बांग्लादेश मुक्ति संग्राम में भारतीय सशस्त्र बलों ने जो अपना योगदान दिया है, जो शहीद हुए हैं, उनके लिए भी वहाँ पे फाउंडेशन स्टोन लगाया गया। ठीक, india ने गिफ्ट किए 109 life support ambulance, life support ambulance 109 जो है भारत ने गिफ्ट किए बांग्लादेश को। और समझ रहे हो, बारह लाख डोजेस कोविशील्ड वैक्सीन के भी दिए हैं, ठीक है। तीन जो है बॉर्डर हाट भी खोले गए हैं, ठीक, तीन सीमा हाट भी खोले गए बांग्लादेश और भारत की सीमाओं पर, ठीक। During the visit a number of announce, कई सारे अनाउंसमेंट भी हुए, ठीक। यात्रा के दौरान कई घोषणाएं भी की गई, जिसमें से मिताली एक्सप्रेस के नाम से एक सीधी ट्रेन चलेगी ढाका और न्यू जलपाईगुड़ी के बीच में, ठीक। न्यू जलपाईगुड़ी कहाँ पे है बताओ, ठीक। प्रधानमंत्री मोदी जी ने बांग्लादेश के पचास युवा उद्यमियों को भारत के स्टार्टअप इकोसिस्टम से जुड़ने के लिए भी आमंत्रित किया। बढ़िया बात है, बांग्लादेशी आके हमारे यहाँ जो है जॉब देंगे हम लोगों को। इसके बाद क्या है, हजार जो है सुवर्णो जयंती स्कॉलरशिप, ठीक, ये अनाउंस करी गई। जो भी बांग्लादेशी स्टूडेंट है india में पढ़ना चाहता है एट द अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पर, ठीक, क्या नाम है, सुवर्णो जयंती स्कॉलरशिप, india में आके पढ़ना है, ध्यान रखना। बांग्लादेश चेयर भी एक बनाई गई है, दिल्ली यूनिवर्सिटी में बनाई जाएगी ताकि बांग्लादेश की स्टडीज़ में काम किया जा सके, ठीक है। बांग्लादेश अध्ययन की सुविधा के लिए दिल्ली विश्वविद्यालय में एक बंगबंधु चेयर स्थापित किया जाएगा। दोनों देश असैनिक परमाणु यानी कि सिविल जो है न्यूक्लियर एंड स्पेस सेक्टर्स में भी, अंतरिक्ष क्षेत्रों में भी सहयोग का एक नया क्षेत्र शुरू करने पर सहमत हुए हैं। अब स्पेस टेक्नोलॉजी, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी पर भी, सिविल न्यूक्लियर डील पर भी बात होगी। और मोदी जी कहाँ कहाँ घूमे, प्लेसेस विजिटेड जो है कि ये है कि एक तो ये गए आपका बर्थ प्लेस जो बंगबंधु जो है शेख मुजीबुर रहमान, ठीक, इनके फादर हैं ये, इनके फादर थे शेख, जो ये शेख हसीना जी जो हैं इनके फादर थे, और टुंगी पारा में, और प्लेस उन्होंने वहाँ पे एक रथ भी लगाया उनके म्यूजियम पे ताकि उनको ट्रिब्यूट दे सकें, ठीक। फादर ऑफ द नेशन वो हैं यहाँ पे शेख मुजीबुर रहमान है, ठीक है। जैसे india कौन है बताइए कमेंट करके। Prime minister Modi ji visited the Jesho Jeshoreshwari temple in Satkhira, ठीक। उन्होंने ये भी कहा कि साइक्लोन से बचने के लिए एक शेल्टर कम कम्युनिटी हॉल भी बनाया जाएगा, ठीक, जो भी टेम्पल में लोग आते हैं और वो इस हॉल को यूज़ कर सकते हैं। साइक्लोन वाइक्लोन बहुत आते हैं वहाँ पर, ये वाली बात है। साथ ही साथ मटुआ कमेटी से भी मिले आपका जो है, ये गए थे ओराकंडी में, ठीक है, मोदी जी, और वहाँ पे कम्युनिटी रिसेप्शन हुआ, उन्होंने जो है हरि मंदिर में जो कि ओराकंडी में वहाँ गए और मटुआ कमेटी से भी मिले। तो मटुआ, मटुआ कमेटी कहाँ पर है? बांग्लादेश में, ठीक। हमारा जो अगला टॉपिक है वो है China ईरान ने साइन किया पच्चीस साल का STRATEGIC COOPERATION PACT, यानी रणनीतिक सहयोग पैक्ट जो है वो किया है भी साइन। इसमें इसकी देखो डिटेल तो बहुत नहीं दी गई, लेकिन जो है ये कहा जा रहा है कि ये पॉलिटिकल, स्ट्रेटेजिक और इकोनॉमिक कंपोनेंट हैं, इसके राजनीतिक, रणनीतिक और आर्थिक घटक, घटक शामिल हैं। इस डॉक्यूमेंट जो है ये काफ़ी प्रभावशाली हो सकता है इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप के लिए।
और रेसिप्रोकल इन्वेस्टमेंट भी इसमें किया जाएगा। कौन से फील्ड में? Transport, port, energy, industry, services. ठीक, ईरान का एक मैप है छोटा सा, देखिए कैस्पियन सी से जुड़ा हुआ है, पर्शियन गल्फ से जुड़ा हुआ, Pakistan, Afghanistan, Turkmenistan, Azerbaijan, Armenia, Turkey, Iraq जो है ये सब इसको बॉर्डर करते हैं। ठीक है, ठीक। और ये देखिए CHINA क्या है कि हुआ क्यों है, अब जब ट्रम्पू जो था अमेरिका का पूर्व राष्ट्रपति, इसने क्या किया था कि ईरान न्यूक्लियर डील जो हुई थी उससे कह दिया उसको ख़त्म कर दिया था, कहता कि और उसके ऊपर सैंक्शन लगा दिए थे कई सारे ईरान के ऊपर, आर्थिक वाले सैंक्शन, इससे कोई तेल नहीं खरीदेगा, इसको कोई पैसे मतलब पैसे नहीं देगा, इसके कोई संबंध नहीं रखेगा, ये सारे काम हुए थे। तो उसकी वजह से क्या हुआ, न्यूक्लियर डील कैंसिल हो गई, सैंक्शन लगा दिए गए, और इसकी वजह से CHINA ने इसको सोचा कि यार चलो अब ईरान की मदद करते हैं। और वैसे भी CHINA जो है सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है, व्यापार जो है व्यापारिक साझेदार कौन है ईरान का? सबसे बड़ा CHINA है। india का अच्छा बताइए कौन है? चलिए बताए तो CHINA ही है अगर देखा जाए तो, ठीक। और ये मैंने अभी कवर भी किया था पीछे, ये continuing weight of sanction restated following, जो ये वाली बात है न्यूक्लियर डील के ख़त्म होने के बाद, ठीक। अभी यहाँ पे देखा गया थोड़े दिन पहले CHINA और रशिया ने यूएस से ये भी कहा है कि अनकंडीशनली तुम तुरंत आ जाओ ईरान न्यूक्लियर डील पे वापस। अब जो बिडेन आ गए हैं नए राष्ट्रपति, तो उनसे कुछ उम्मीद जगाई जा रही है, देखते हैं क्या होता है। हालांकि जो बिडेन जो है रशिया को तो बहुत बुरा भला कह रहा है, मतलब पुतिन को बहुत बुरा भला कह रहा है, पीछे किलर तक उन्होंने बोल दिया था कि किलर है, तो पुतिन ने कहा हाँ जो खुद होता है वही दूसरे को भी दिखता है, तो ये वाली बात है। तो देखिए ईरान न्यूक्लियर डील का असली नाम है joint comprehensive plan of action, ये पी फाइव प्लस वन ने करा था, ठीक। पी फाइव कौन से हो गए? USA, UK, CHINA, France, Russia, लेकिन इसके साथ प्लस वन जो था ये था जर्मनी, ध्यान रखना, ठीक। और एज सुन एज पॉसिबल जल्दी से आ जाओ भैया, ज्वाइन करो। और ये जो भी तुमने जो एक तरफा जो है सैंक्शन लगा रखे हैं, प्रतिबंध लगा रखे हैं, इनको भी तुरंत रद्द करो। ये रशिया और CHINA ने मिलकर यूएसए को बोला है अभी, ठीक। और इसी संदर्भ में बोला गया है कि जो establishment of regional security dialogue platform भी बना दिया है, एक मतलब रीजनल क्षेत्रीय जो है सुरक्षा डायलॉग भी चालू किया है प्लेटफॉर्म अब, ठीक। और इसमें जितने भी न्यू कंसेंसस होंगे on resolving security concerns of the country in the region, ये भी होगा। इस संदर्भ में क्षेत्रों क्षेत्र में देशों की सुरक्षा की चिंताओं को हल करने पर एक नई सहमति बनाने के लिए क्षेत्रीय सुरक्षा संवाद मंच की स्थापना का प्रस्ताव रखा। किसने? CHINA और रशिया, इन सब ने मिलकर, ठीक है। और देखिए अभी जब वोंग हैं ये वेस्ट एशिया की विजिट पे हैं, वेस्ट एशिया जो है आपका पश्चिमी एशिया, उसकी विजिट पे हैं। तो यहाँ पे जब गए रियाद में, ठीक, रियाद मतलब सऊदी अरेबिया, ठीक। उन्होंने प्रपोज किया है फाइव पॉइंट इनिशिएटिव। जैसे मैंने पहले बताया, आपका ईरान जो है शिया है, सऊदी जो है वो सुन्नी है, और इन दोनों के बीच में लड़ाई चलती रहती है, तो दोनों लोग कट्टर दुश्मन हैं, एक दूसरे को मानते हैं। तो वांग जो कि CHINA के तरफ से आए हुए, उन्होंने रियाद में आके पाँच पॉइंट का इनिशिएटिव रखा। उन्होंने प्रपोज किया है कि हम सिक्योरिटी को और सुरक्षा को, स्थिरता को, ये और मिडिल ईस्ट में हम चाहते हैं कि जो है सुरक्षा रहे, स्टेबिलिटी रहे, ठीक। मध्य पूर्व में सुरक्षा और स्थिरता प्राप्त करने पर पांच सूत्री पहल का प्रस्ताव रखा, जिसमें है पारस्परिक सम्मान, म्यूचुअल रिस्पेक्ट। ये भी india से भी देखो, यही सब जो india में क्या है, पंचशील, ठीक। पंचशील को आप लोग को आज होमवर्क में लिखना है, कौन कौन से इसमें आते हैं। म्यूचुअल रिस्पेक्ट होनी चाहिए, अपहोल्डिंग इक्विटी एंड जस्टिस, मतलब न्याय होना चाहिए, एक दूसरे को जो है एक समान रूप से देखना चाहिए, बढ़ावा देना चाहिए। और नॉन प्रोलिफरेशन, मतलब जो भी वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन जैसे न्यूक्लियर और ये सब चीज़ें, इनको आगे नहीं बढ़ने देना चाहिए, ठीक। प्रोलिफरेशन मत करो इनका, गैर प्रसार। और जॉइंटली फ्रॉस्टिंग कलेक्टिव सिक्योरिटी, मतलब एक साथ सुरक्षा करेंगे हम सब दुश्मनों से अपने। और एक्सेलरेटिंग डेवलपमेंट कोऑपरेशन, ठीक। और जो है विकास सहयोग के लिए भी बात करी गई है। हमारा अगला जो टॉपिक है वो है UNITED NATIONS PEACEKEEPING। अब देखो india का बहुत बड़ा इसमें योगदान है कि india ने दो लाख डोजेस जो है आपका यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग फोर्स को भेज दिए गए हैं वर्ल्ड वाइड, पूरे पूरे जो है विश्व में। और शिपमेंट अभी भेजा गया है कोपनहेगन में भी। कोपनहेगन बताइए कहाँ पर है, ठीक। और पी अब यूएन पीस कीपिंग क्या होता है ये समझ लेते हैं। एक तरीके से यूएन पीस कीपिंग क्या है कि आपका सुरक्षा प्रोवाइड करता है और political and peace building support देता है, ठीक। राजनीतिक और शांति बहाली को जो है सपोर्ट करता है ऐसी कंट्रीज में जहाँ पे ये जो है कठिन है, ठीक। जैसे ज़्यादातर अफ्रीका में ये चलती हैं, वहाँ पे क्या है कई सारे जो लोगों ने मतलब जो है आज़ादी दिलवाई, ज़्यादातर ब्रिटिशर्स या जो भी उपनिवेशिक काल के टाइम पे, यानी कि साम्राज्यवाद के काल के टाइम पे, यानी इम्पीरियलिज्म और कॉलोनिज्म के टाइम पे क्या था कि कई सारे ब्रिटिशर, जर्मनी, ये सब लोग थे। अब वो लोग चले गए। अब जो लोग लड़ रहे थे स्वतंत्रता के लिए, स्वतंत्रता के लिए अफ्रीका की कंट्री के लिए, वो लोग खुद ही क्या हुए कि वो लोग वो बन गए, तानाशाह बन गए, ठीक। तो तानाशाही बन गई और फिर ट्रांजिशन जो था कॉन्फ्लिक्ट से पीस में लाने के लिए पीस कीपिंग फोर्स को रखा जाता है, ठीक, कि भैया ट्रांजिशन हो जाए। ऐसा जैसे होता है ना कि कई लोग में कि पॉलिटिकल जो है अस्थिरता हो जाती है, तो कई लोग जो मिलिट्री विलिट्री बीच में, जैसे कि अभी म्यांमार में चल रहा है, ठीक, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो गई, तो उसके बाद जो भी पावरफुल है, आर्मी आर्मी वाले पावरफुल होते हैं, तुरंत अपना रूल लगा देते हैं। वैसे ही हुआ। तो पीस कीपिंग फोर्स क्या करती है, इसकी सुरक्षा प्रोवाइड करेगी, पॉलिटिकल और पीस बिल्डिंग ये सब जो है स्थिरता प्रोवाइड करेगी, जो भी ट्रांजिशन होना चाहिए, ठीक, कॉन्फ्लिक्ट से पीस की तरफ, तो उसके बीच में खड़े रहेंगे, ये वाली बात है, ठीक। इसके बाद इनके सिद्धांत क्या हैं, जो यहाँ फिर से बताता हूँ, शांति से संघर्ष से कठिन प्रारंभिक संक्रमण में मदद करने के लिए राजनीति और शांति स्थापना सहायता प्रदान करता है। इसके सिद्धांत जो है वो तीन है। आपका एक तो जो भी पार्टी जिनके यहाँ जाना चाह रहे हैं उनकी कंसेंट, उनकी मतलब सहमति होनी चाहिए, निष्पक्षता यानी कि इम्पार्शलिटी, और नॉन यूज ऑफ फोर्स। हम फोर बल का उपयोग तब तक नहीं करेंगे जब तक सेल्फ डिफेंस की बात ना हो, डिफेंस ऑफ द मैंडेट ना हो। हम जिस काम के लिए गए हैं उस पर खतरा हो या फिर हमारी खुद की जान माल पे खतरा हो, तब तक तभी हम जो है फोर्स का उपयोग करेंगे, अदरवाइज हम फोर्स का उपयोग नहीं करेंगे। ठीक, रोल ऑफ सिक्योरिटी काउंसिल क्या है कि अब देखो ये आपका संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है। ठीक, इसमें चार्टर में ये दे गया, दिया गया है सुरक्षा परिषद में कि भैया हमें दुनिया में पीस एंड सिक्योरिटी के बाद काम करना है, पीस एंड सिक्योरिटी के लिए काम करना है। ठीक, परमानेंट मेंबर्स पाँच होते हैं, नॉन परमानेंट मेंबर दस होते हैं, टोटल पंद्रह मेंबर होते हैं। india अभी किसका मेंबर बना है बताइए। ठीक, बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछता हूँ, सिर्फ आप लोग का मतलब इंटरेक्शन होता रहे इसलिए। For this reason the international community usually looks to, अब देखो दुनिया में पीस बना रहे तो सिक्योरिटी प्रोवाइड करना सिक्योरिटी काउंसिल का काम है, तो इसलिए कई सारी कंट्रीज जो इंडियन इंटरनेशनल कम्युनिटीज़ हैं, ठीक, कंट्रीज़ हैं, वो सुरक्षा काउंसिल के पास में ये देखते हैं कि भैया आ जाओ, कभी कुछ पीस कीपिंग की ज़रूरत पड़े तो आप चैप्टर सेवन का उपयोग करते हुए हमारे यहाँ जो है पीस कीपिंग करो। ठीक, प्रेजेंट स्टेटस ये है कि बारह यूएन के पीस कीपिंग ऑपरेशन डिप्लॉयड हैं। ठीक, इसको जो है आप लोग को देखना चाहिए मैप में कि कहाँ पर हैं इनके। आप ट्वेल्व यूएन पीस कीपिंग डालेंगे गूगल पे आपको मिल जाएगा, वहाँ जाके कौन कौन से देश में है उसको जरूर देख लें। हो सकता है upsc पूछ ले कि बताओ कौन सा इनमें से यूएन पीस कीपिंग वाली कंट्री जहाँ पे नहीं है, ऐसा पूछेगा क्वेश्चन वहाँ पे। और जो इनकी सर्विसेज हैं वो उनको, उनके लिए जो है इसको नोबेल पीस प्राइज़ भी मिल चुका है। ठीक, यूएन पीस कीपिंग फोर्स को नोबेल शांति पुरस्कार भी मिल चुका है। और यूएन पीस कीपर्स जो हैं इनको ब्लू बैरेट या फिर ब्लू हेलमेट बोलते हैं, क्योंकि इनकी जो हेलमेट होते हैं वो ब्लू रंग के होते हैं इसलिए। ठीक, तो ब्लू हेलमेट किससे संबंधित है, तो यूएन के पीस कीपिंग फोर्स से संबंधित है। तो इसी प्रकार से आज का हमारे current affair यहाँ पे खत्म होता है। आप लोग किस तरीके कैसा लगा ये नया फॉर्मेट जरूर बताइएगा। और आप सभी को फिर से पुनः मैं बताना चाहता हूँ, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको और आपके परिवार को होली के लिए। और अगर आप लोग को अच्छा लगा है आज का सेशन तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं EPFO के और UPSC के, तो आप लोग ज्वाइन करने के लिए कॉल कर सकते हैं eight five six four double eight zero five three zero और nine six nine six zero double six zero eight nine पर। ठीक, तो चलिए फिर आप लोग से कल मुलाकात होगी, तब तक के लिए खूब होली के लिए खूब खुश रहिए और फिर से मिलेंगे सुबह छः बजे। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।